देश की रिधैस्थली नागपूर और उससे जुड़ा हुआ एशिया का सबसे बड़ा उद्योगिक प्रक्षेत्र बुटीबोरी बुटीबोरी यह नगरी तो है छोटी सी परंतु उद्योगों के इस विशालकाय शेत्र में एक और क्रांती का आगाज हुआ है जिसका नाम है न्यू करियर पॉइंट बुटीबोरी अद्योगिक शेत्र के प्रमुक चौराहे से मात्र दोसो मीटर की दूरी पर स्थित न्यू करियर पॉइंट का श्री गणेश सन 1997 में किया गया था श्री रविंद्र रोडे सरद्वारा एक मात्र प्राथमिक लक्ष था उनका और वह यह कि कोई भी विद्यार्थी मात्र आर्थिक रूप से सामान्य होने के कारण अच्छी शिक्षा वह मार्गदर्शन से वंचित न रहे आता उस समय एक छोटे से अविक्सित इलाके में कम खर्च में विद्यार्थियों के मार्गदर्शन का कार्य प्रारंभ हुआ प्रामानिक्ता एवं समर्पन इसका यह नतीजा है कि आज रोडे सर का न्यू करियर पॉइंट एक छोटे से अंकुर से महा व्रक्ष का रूप धारन कर चुका है जिसकी चाओं में विद्यार्थी, JEE, NEET, MST, CET साथ ही नववी तथा दसवी की स्टेट वस CBAC बोर्ट द्वारा अपना भविश्य ततपरता से उज्वल बनाते जा रहे हैं न्यू करियर पॉइंट का प्रते एक शिक्षक, उच्च शिक्षित तो है ही, साथ ही विद्यार्थियों की स्वच्छता, स्वास्थ्य वा अनुशासन के लिए भी प्रतिबद्ध है विद्यार्थियों को निर्धारित समय पर लंच ब्रेक भी दिया जाता है न्यू करियर पॉइंट का पूरा परिसर, CCTV की निगरानी में रहने से, कहीं भी किसी भी प्रकार की धिलाई या समझोता करने की गुणजाईश भी नहीं पूर्ण तरह से सम वातानुकूलित कक्षाओं में पढ़ने वाले इन विद्यार्थियों हेतू कोचिंग के पश्यात, शिक्षकों की निगरानी में तीन घंटे स्टडी अवर, सब्जेक डिसकशन्स तथा रेगुलर टेस्ट सीरीज भी आयोजित की जाती है JEE, NEET, MST, CET की अलग-अलग बैचेस, समय समय पर Parents Teacher Meet लिया जाना, सभी विद्यार्थियों को Specialized Study Material दिया जाना इन समस्त बिरली सुविधाओं के कारण, प्रति वर्ष यहां के विद्यार्थी अपने शांदार करियर की मजबूत निव बनाते जा रहे हैं सन 2017 में पंकज ठाकरे यह बारवी कक्षा का विद्यार्थी पूरी बुटी बूरी में अववल रहा तो दस्वी की CBAC में सेजल गौतम, देवीका वर्धने, हिमान्शू सिंग, वेद पांडे, साहिल लोंडे, सुचिता कावले, मीनल कट्रे ये समस्त विद्यार्थी दस CGPA लेकर उत्तीरन हुए हैं यह उलेखनी हैं साथ ही दस्वी स्टेट बोर्ड में तुलसे टेमरे ने 96 प्रतिशत अंक लेकर बुटी बूरी में सर्वश्यष्ट प्रदर्शन किया व अश्विनी भेलावे ने 95 प्रतिशत अंक प्राप्त किये सन 2018 में पंकश ठाकरे ने नीट में सफल होकर मेडिकल कॉलेज अकोला में प्रवेश पाया उसी प्रकार यहीं के विद्ध्यार्थी विजय शर्मा का एंडिये में चैन, नितिन शाहू का जलगाउं इंजिनिरिंग में चैन, तथा स्रिष्टी भुसारी व शाक्षी काकडे को पीकेवी अकोला में मिला प्रवेश निव करियर पॉइंट के लिए अभिमान की बात है सन 2018 में ही दस्वी कक्षा के CBAC व स्टेट बोर्ड में विद्ध्यार्थियों ने जबर्दस प्रदर्शन किया 90 प्रतिशत अंक लेकर अग्रणी रहे तो स्टेट बोर्ड में शुभम मोहबे व केतन राय, 92 प्रतिशत व अनीश मेंडे ने 91 प्रतिशत अंक प्रात कर रोडे सर की निव करियर पॉइंट का नाम रोशन किया अनुशासन और समर्पन के साथ जब शिक्षक पढ़ाते हैं तब पूरा व्यवस्थापन विद्ध्यार्थियों के भविश्य पर केंद्रित होता है तब ऐसे सकारात्मक परिणाम आते ही हैं निव करियर पॉइंट का उधारण इसी सत्य का प्रमान है इसी लिए सन 2019 के कठिन काल में भी बारणवी के विद्ध्यार्थी पंकजवयद्य PCB में 97.8 प्रतिशत वसाक्षी पाटिल PCM में 93 प्रतिशत अंक लेकर उत्तीर्ण हो पाते हैं सन 2019 में ही 10th CBAC में जिनवे द्यार्थियों ने नेत्र दीपक प्रदर्शन किया है वे हैं विशम परिस्थितियों के उपरांध में सन 2020 में New Career Point बुटिबूरी के विद्ध्यार्थियों का शानदार प्रदर्शन श्री रोडे सर वो उनके समस्त शिक्षकों हेतु अभिमान की अनुभूती है सन 2020 में साक्षी मेश्राम का नीट में चैन हो शास्की यम मेडिकल कॉले छिनवाडा में प्रवेश तथा श्रीवेत काकडे की जे डवली एडवांस में सफलता अपने आप ही इस हकीकत को उजागर करने वाले प्रामानिक तथ्य हैं सन 2020 में CBAC के विद्यार्थी समीरा कामले 95 प्रतिशत आदित्य नागर गोजे 94 प्रतिशत कुनिका सावर कर 93.2 प्रतिशत वेदान्त जाडे 93 प्रतिशत वैभाव वर्धने 92.4 प्रतिशत एवं विने शिदूर कर 92.4 प्रतिशत इन सभी के साथ साथ 10 स्टेट बोर्ड में शुतिका फाले 95 प्रतिशत सानिया मेश्राम 93.4 प्रतिशत ओम कुसरे 93.2 प्रतिशत तेजस्विनी बोरवार 92.4 प्रतिशत इन सभी के अच्छे प्रदर्शन वह अंकों के लिए न्यू करियर पॉइंट का प्रयास भुलाया नह नहीं जा सकता। विज्यापन, उची फीस, वह व्यावसाइक्ता की अंधी दोड से दूर, न्यू करियर पॉइंट इसी नेत्र दीपक यश के साथ आगे बढ़ रहा है। जो पालगण अपने बच्चों के भविश्य को लेकर चिंतित हैं, वे न्यू करियर पॉइंट में निश्वल्क काउंसलिंग प्राप्त कर सकते हैं। अन्तता विद्यार्थियों को उनके योग्य भविश्य के लिए मार्गदर्शन देना ही न्यू करियर पॉइंट का प्राथमिक लक्ष है।